दोस्तों, जहाँ इंडिया में हर दूसरी गाड़ी बिकने वाली जो है आपकी एक एसयूवी हो जाती है, वहाँ पे ज़रूरी हो जाता है ये जानना कि अगर कोई नया प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च हुआ है तो सिर्फ़ क्या उसको उसकी हाइप के बेसिस पर बुक कर लेना चाहिए या फिर कुछ देर रुक कर उसका ओनरशिप रिव्यू वगैरह देखकर उसके अच्छे से प्रॉन्स एंड कॉन्स पता करके ही उसको लेने का मन बनाना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, आप हैं EM cars everymade cars, जहाँ पर आपको automotive related all sorts of information provide की जाती है विद कंप्लीट ऑनेस्टी। आगे बढ़ने से पहले I will request you to please subscribe this channel and press the bell notification icon to get the latest updates of our videos. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ mahindra XUV 3XO के बारे में। एक अलग से डेडिकेटेड प्लेलिस्ट भी मैंने अपने चैनल पर इस गाड़ी को लेकर बनाई हुई है, जहां पे मैंने महिंद्रा की XUV 300 और 3XO के बारे में बहुत सारी वीडियोस बनाई है। क्योंकि मुझे इस गाड़ी का बहुत अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, तो आज मैं आपसे इसमें शेयर करने वाला हूँ। मैंने कुछ कंसोलिडेटेड फीडबैक उठाया है कुछ लोगों का जिन्होंने थाउजेंड किलोमीटर अपने ओनरशिप में कंप्लीट किए हैं। और जो वेरिएंट मेजरली मैं यहाँ पर आपसे बात करने वाला हूँ ये है आपका AX5 luxury variant. तो आज आपको मैं बताने वाला हूं कि उनका क्या कुछ क्रक्स निकल के आया, उनको इसके बारे में क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा, ओवरऑल एक्सपीरियंस मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। और दोस्तों, ये गाड़ी मैं आपको स्पेसिफिकली बता देता हूं कौन सी ये गाड़ी थी। उनकी जो गाड़ी थी वो थी AX5 luxury TGDI, यानी कि टर्बो पेट्रोल वाली गाड़ी थी, जो कि आपका टर्बो स्पोर्ट पेट्रोल आती है और ये ऑटोमेटिक थी, टॉर्क कन्वर्टर गाड़ी थी और कलर जो था इस गाड़ी का वो डीप फॉरेस्ट था। तो यहाँ पर डीलरशिप एक्सपीरियंस वगैरह सब कुछ उनका बहुत बढ़िया रहा। हालांकि जब डिलीवरी में डिले था तो उन्होंने बताया कि उन्होंने फोन वगैरह उठाने बंद कर दिए थे, लेकिन उसके अलावा सीनियर मैनेजमेंट जो है वो काफी ज्यादा हेल्पफुल था। अब गाड़ी को 1000 किलोमीटर चलाने के बाद में उसके बारे में जो सबसे अच्छी बातें इन यूजर ने पोस्ट की हैं मैं आपको वो बता देता हूँ। ये गाड़ी उन्होंने बताया सुपर फन टू ड्राइव है और इसमें बहुत एक्साइटमेंट रहती है जब वो इस गाड़ी को चलाते हैं। यहाँ पर जो सबसे बेसिक मोड आपको देखने को मिलता है वो है आपका जिप मोड। तो जिप, जैप, जूम यहाँ पर तीन मोड आते हैं, लेकिन कोई भी लैग आपको जिप मोड में भी नहीं देखने को मिलता है और जब भी आपको पावर की जरूरत होती है तब आपको भरपूर वहां पर देखने को मिल जाती है। म्यूजिक सिस्टम के बारे में इनके रिव्यूज काफी पॉजिटिव हैं। उन्होंने बताया कि ये हरमन कार्डन का तो नहीं है जो कि AX7 में ही आपको देखने को मिलता है, लेकिन फिर भी ऑन एन एवरेज काफी अच्छा है। उसके अलावा जो इंटीरियर स्पेस है उसके बारे में इन्होंने बताया कि काफी रूमी केबिन है, doesn't feel any lack of space और उसके लिए XUV 300 और 3XO का ब्रांड जो है वो जाना भी जाता है क्योंकि वहां पर सबसे वाइड ये गाड़ी आपको इस स्पेस में देखने को मिलती है। उसके बारे में दोस्तों नेक्स्ट पॉजिटिव जो इन्होंने बताया कि C8 के सिक्योरा ड्राइव टायर्स जो इस गाड़ी के साथ में आते हैं वो बहुत अच्छे हैं और वहां पर उससे कोई रोड नॉइज भी ज्यादा जो है केबिन के अंदर नहीं देखने को मिल जाती है। और उसके साथ साथ अगर केबिन नॉइज की बात करें तो केबिन भी काफी वेल इंसुलेटेड है और एक्सटर्नल नॉइज जो है आपको ज्यादा गाड़ी के अंदर नहीं देखने को मिलती है, जबकि आपका जो सिलेंडर है वो थ्री सिलेंडर इंजन है, फिर भी ऐसी कोई वाइब्रेशन या नॉइज आपको देखने को नहीं मिलती है। कैमरा क्वालिटी बहुत शानदार बताई इन्होंने और यहाँ पर जो ब्लाइंड व्यू मॉनिटरिंग है और जो 360 डिग्री कैमरा है वो भी एक अच्छे फीचर्स साबित होते हैं यहाँ पर इस गाड़ी के अंदर। तो दोस्तों ये कुछ प्रॉन्स थे जो इन्होंने इस गाड़ी के बारे में शेयर किए। अब कुछ कॉन्स के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि हर चीज़ के अपने कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव होते हैं, तो कॉन्स भी मैं आपको बता देता हूँ। एंड्रॉइड ऑटो को उन्होंने कहा कि काफी क्रीपी है, यहाँ पर इसमें वाईफाई को बार बार बंद करना पड़ता है, बार बार खोलना पड़ता है फोन को कनेक्ट करने के लिए। और जिस फोन का उन्होंने इस्तेमाल करा वो था सैमसंग का एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा, यानी कि एंड्रॉइड ऑटो के साथ में थोड़ी कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम है। दूसरा उन्होंने बताया कि गाड़ी जब लाइट फुट से चलाओ तब तो बहुत अच्छा माइलेज दिखाती है, और जैसे ही जना सा एक्साइटमेंट के लिए आप थोड़ा इसमें हार्ड फुट प्रेस करोगे या फिर थोड़ा एक्सेलरेट करोगे, वहीं पे इसकी माइलेज इकोनॉमी डिडक्ट हो जाती है। अब जैसे उन्होंने बताया कि 42 लीटर्स के फ्यूल टैंक पे ये साढ़े चार सौ किलोमीटर बता रही थी टोटल, मतलब जो रेंज है। उसके अलावा ये रेंज बढ़ गई जब उन्होंने लाइट फुट से चलाया, 474 हो गई, लेकिन जैसे ही एक्सेलरेटर को हार्ड प्रेस किया तो ये एकदम से घटकर 430 किलोमीटर रह गई। यानी कि अगर कोई यहाँ पर फ्यूल एफिशिएंसी के लिए देख रहा है तो उसके लिए उन्होंने सजेस्ट किया कि पेट्रोल इंजन के लिए जाना जो है वो सही नहीं है, यहाँ पर बेटर रहेगा एक डीजल इंजन के लिए जाया जाए। नेक्स्ट जो डिसएडवांटेज उन्होंने मेंशन किया अपने वेरिएंट के साथ में कि यहाँ पर सिर्फ एक यूएसबी चार्जर देखने को मिलता है, यूएसबी टाइप ए, जो कि फ्रंट पैनल में है। Type C charger A X five luxury में अवेलेबल नहीं है, जो कि थोड़ा सा डाउन साइड लगता है। उसके बाद में उन्होंने बताया कि इस गाड़ी के अंदर आपको टीपीएमएस थोड़ा सा वियर्ड देखने को मिलता है, फ्लक्चुएट करता रहता है, ये बत्तीस उनतीस इकतीस के बीच में फ्लक्चुएट करता रहता है और उसके अलावा अलर्ट्स जो है वो भेजता रहता है। उसके लिए उन्होंने उसको अवॉइड करने के लिए उन्होंने 33 पीएसआई का टायर प्रेशर जो है अपनी गाड़ी में डलवाया, जिससे कि वो लो टायर प्रेशर वाली वार्निंग जो है वो चली गई। ऑटो डिमिंग आईआरवीआर के बारे में बताया इन्होंने कि वो जो है वो लैग करता है, जबकि आपकी हाई बीम्स यूज करो तो उसके अंदर काफी लैग आपको देखने को मिल जाता है। और फाइनली जो एक कॉन इन्होंने और बताया वो ये कि इसका जो गाड़ी का ड्राइव मोड है वो हर बार जैप पे स्विच हो जाता है जब भी आप गाड़ी को बंद करते हो, तो आपको फिर से रीसेलेक्ट करना पड़ता है वो इंफोटेनमेंट सिस्टम से जब भी आप गाड़ी को एक बार बंद करके दोबारा से इग्निशन स्टार्ट करते हो। तो यहाँ पर ये कुछ प्रॉन्स और कॉन्स उन्होंने इस गाड़ी के बारे में बताए, और एक ऑनेस्ट चैनल होने के नाते मुझे लगा कि आपके साथ में शेयर करना चाहिए, और आगे भी मैं इस तरीके की वीडियोस बनाता रहूंगा जहां पे मैं और कस्टमर्स के एक्सपीरियंसेस आपके साथ में शेयर करता रहूंगा। उम्मीद करता हूं इस वीडियो से आपको थोड़ी जानकारी मिली होगी और आप समझ पाए होंगे कि XUV 3XO का कैसा कुछ फीडबैक देखने को मिल रहा है। और फर्दर जैसे ही इसके बारे में और ओनरशिप एक्सपीरियंस और रिव्यूज वगैरह आएंगे, I will keep you posted on my channel. Thank you so much for watching the video. Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।